Hello everyone, welcome to our YouTube channel. Start करते हैं नेक्स्ट वीडियो को, जिसमें हम डिस्कस करने वाले हैं Individual Difference यानी कि व्यक्तित्व भिन्नता के बारे में। ये रही हमारी थर्टीन वीडियो, इससे पहले बारह वीडियोस हो चुकी हैं। इनकी एक अलग से प्लेलिस्ट बनी हुई है, CTET CDP practice question paper नाम से। आप उस प्लेलिस्ट में जाकर ये सारी वीडियोस को देख सकते हो। और किसी भी क्वेश्चन में डाउट रहता है तो इसके लिए आप कमेंट कर सकते हैं। टेलीग्राम पर इन सबके पीडीएफ शेयर कर दिए गए हैं, वहाँ पर जाकर आप पीडीएफ से बाद में इनका रिविजन भी कर सकते हो। स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट के साथ। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, individual difference from each other in, व्यक्तिगत शिक्षार्थी एक दूसरे से भिन्न होते हैं। तो व्यक्तिगत शिक्षार्थी एक दूसरे से किस तरह से भिन्न होते हैं? Principle of growth and development, rate of development, sequence of development, general capacity for development. वृद्धि और विकास का सिद्धांत, विकास की दर, विकास का क्रम या फिर विकास के लिए सामान्य क्षम, सामान्य क्षमता। देखो, अगर हम principle of growth and development की बात करें तो ये प्रिंसिपल हर एक व्यक्ति के लिए लागू होते हैं। हर एक व्यक्ति के लिए लागू होने का मतलब ये है कि जैसे एक प्रिंसिपल है सेफेलोकोडल डायरेक्शन ऑफ डेवलपमेंट, यानी कि दिशा का सिद्धांत जो होता है प्रिंसिपल ऑफ डायरेक्शन, उसमें आता है सेफेलोकोडल एंड प्रॉक्सिमोडिस्टल। तो जो सेफेलोकोडल एंड प्रॉक्सिमोडिस्टल है जिसमें बताया गया है, अगर हम सेफेलोकोडल की बात करें जिसे हिंदी में बोला जाता है सिर पादाभिमुख सिद्धांत, उसमें बताया गया है कि व्यक्ति का विकास सिर से पैर की तरफ होता है, तो हर एक व्यक्ति का विकास सिर से पैर की तरफ ही होगा, तो ये सभी के लिए सेम होते हैं। अगर हम सीक्वेंस ऑफ डेवलपमेंट की बात करें तो सभी के अंदर सीक्वेंस बिल्कुल सेम चलेगा। जैसे कि हमारे हाथ पैरों के विकास की बात करें तो सबके विकास एक तरीके से ही होते हैं, जैसे पहले बैठना सीखेगा, फिर चलना सीखेगा, फिर दौड़ना सीखेगा। जनरल कैपेसिटी फॉर डेवलपमेंट ये भी सभी के लिए ठीक होता है, विकास की सामान्य क्षमता सभी के लिए सेम होती है, लेकिन जो रेट है वह सभी के लिए डिफरेंट डिफरेंट हो सकता है। कोई दस महीने में चलना सीख सकता है, कोई बारह महीने में चलना सीख सकता है, कोई अठारह महीने में चलना सीख सकता है। तो ये रेट जो होता है वो सभी के लिए अलग होता है, बाकी सारी चीज़ें सभी के लिए सेम होती हैं। तो right answer option number second हो जाएगा। आगे बात करेंगे क्वेश्चन नंबर सेकंड की तरफ। Every learner is unique means that, प्रत्येक शिक्षार्थी अद्वितीय होता है, इसका अर्थ क्या है? No two learners alike in their abilities, interests and talent. बात बिल्कुल ठीक है कि कोई भी तो विद्यार्थी अपनी क्षमताओं, रुचियों और प्रतिभाओं में एक जैसे नहीं होते, सभी की क्षमताएं, रुचि अलग अलग होती हैं। Learners do not have any common qualities और no to have share common goals. कोई भी सामान्य गुण नहीं होते, ना ही वे सामान्य लक्ष्य साझा कर सक करते हैं। देखिए, हम यहाँ पर कह सकते हैं कि कोई सामान्य गुण हो सकते हैं, ये नहीं हो सकता कि एक भी कॉमन क्वालिटी उसमें नहीं होगी। और ये बात जो लिखी हुई है nor they share common goals, ऐसा भी नहीं है भाई, दो लोगों का एक जैसा लक्ष्य हो सकता है। हो सकता है दो लोग हों जो सेम जॉब में जाना चाहते हैं या सेम उनका गोल हो, सेम चीज़ अचीव करना चाहते हो, तो ये ऑप्शन इसलिए गलत हो जाता है। आगे हम बात करेंगे a common curriculum for all learners is not possible, ये बात गलत है। अगर हम करिकुलम की बात करें तो ये सभी के लिए सेम ही होता है, सभी के लिए एक जैसा ही है। कुछ स्पेशल चिल्ड्रंस के लिए इसमें थोड़ा बहुत चेंज किया जाता है, बाकी सबके लिए तो सेम ही है। It is impossible to develop the potential of learners in heterogeneous classes, ये बात बिल्कुल गलत है कि विषम वर्ग में शिक्षार्थियों की क्षमता का विकास करना असंभव है, जबकि हमारा एनसीएफ या हम नेशनल पॉलिसी ऑफ एजुकेशन की बात करें, वो ये बोलते हैं कि हमें ग्रुप्स हेट्रोजीनियस ही बताना है। खासकर एनसीएफ में ये बोला गया है कि जब आप बच्चों को ग्रुप बनाओगे लर्निंग के टाइम पर, तो आपको हमेशा हेट्रोजीनियस ग्रुप बनाना है जिसमें अलग अलग क्षमता वाले बच्चे एक साथ हों। So right answer option number first रहेगा। इसलिए प्रत्येक विद्यार्थी अद्वितीय होता है क्योंकि कोई भी दो विद्यार्थी अपनी क्षमताओं, रुचि और प्रतिभाओं में एक जैसे नहीं होते, थोड़ा बहुत उनमें अंतर होता है। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर थर्ड है, individual difference sorry individual attention is important in the teaching learning process because, शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में व्यक्तिगत ध्यान महत्वपूर्ण है क्योंकि, क्यों महत्वपूर्ण है? Learners always learn better in groups, groups में लर्नर्स बेटर सीखते हैं, ये बात तो ठीक है, कह सकते हैं, लेकिन यहाँ पर बात चल रही है इंडिविजुअल अटेंशन की, तो ग्रुप वाली बात तो हम यहाँ पर लेंगे नहीं। ये बात तब, ये आंसर हम तब टिक कर सकते थे कि बच्चे ग्रुप में किस तरह से सीखते हैं, तो हम कह सकते हैं बच्चे ग्रुप्स में बेटर सीखते हैं, या फिर हम अगर वाइगोत्स्की की बात करें तो अगर उनके हिसाब से इन चारों में से एक ऑप्शन हमें टिक करना होता तो फिर हम इसको टिक कर देते, क्योंकि उन्होंने ग्रुप लर्निंग को कोलैबोरेटिव लर्निंग, कोऑपरेटिव लर्निंग जो होती है, सहकारी शिक्षण, सहयोगात्मक शिक्षक, उस पर उन्होंने बल दिया है। Teachers training programme prescribes it, नहीं नहीं ये बात गलत है कि इसे किसी तरह से निर्धारित नहीं किया गया है। It offers better opportunities to teacher to discipline each other each learners, ये शिक्षकों को प्रत्येक शिक्षार्थी को अनुसूचित करने, अनुशासित करने को बेहतर अवसर प्रदान करता है। ये भी कोई खास ऑप्शन है नहीं है, क्योंकि यहाँ पर डिसिप्लिन की बात हो गई, हम बात कर रहे हैं कि हर एक बच्चे पे अटेंशन क्यों देना चाहिए। Children develop the different rates and learn differently, ये बात बिल्कुल सही है क्योंकि बच्चे अलग अलग दरों पर विकसित होते हैं। हमने अभी रेट ऑफ डेवलपमेंट की बात करी थी कि जो रेट ऑफ डेवलपमेंट है वो हर एक बच्चे का अलग अलग होता है, इसलिए कई बार जरूरत पड़ जाती है व्यक्तिगत ध्यान की कि हर एक बच्चे पर इंडिविजुअल अटेंशन दी जाए और वे अलग अलग तरीके से सीख रहे होते हैं। सभी के जो लर्निंग स्किल्स हैं वे अलग अलग तरीके की होती हैं। So right answer option number fourth हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ चलेंगे। Learners display individual difference so a teacher should, शिक्षक व्यक्तिगत अंतर प्रदर्शित करते हैं तो एक शिक्षक को चाहिए, एक शिक्षक को क्या करना चाहिए अगर बच्चे व्यक्तिगत अंतर प्रदर्शित कर रहे हैं तो? फर्स्ट है provide a variety of learning experience, ये बात ठीक है भाई, आप विभिन्न प्रकार के लर्निंग एक्सपीरियंसेस प्रोवाइड कराओगे। Enforce strict discipline, strict discipline कभी नहीं करना है। नंबर ऑफ टेस्ट इंक्रीज करने से कुछ होगा नहीं। Insist on uniform pace of learning, सीखने की एक समान गति पर जोर देने से काम नहीं चलेगा, क्योंकि कुछ है फास्ट जो जल्दी सीख जाते हैं, फास्ट लर्नर होते हैं, कुछ स्लो लर्नर्स होते हैं जो धीरे धीरे सीखते हैं। अगर आप सेम रखोगे तो दिक्कत आएगी कई लोगों को। तो right answer option number first रहेगा कि अगर individual difference है तो हम विभिन्न प्रकार के शिक्षण अनुभव बच्चों को प्रदान करेंगे। Right answer option number first हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर है, schools should cater to individual difference to.
स्कूल को, स्कूलों को व्यक्तिगत मतभेदों को पूरा करना चाहिए। कैसे? Narrow the gap between individual difference, व्यक्तिगत शिक्षार्थियों के मध्य खाई को कम करें, मतलब जो विभिन्नता है उसे हम कम कर दें। तो ये बात गलत है कि हम विभिन्नता को कम नहीं कर सकते, हमें तो उस विभिन्नता को कैटर करना है ना। Even out abilities and performance of the student, शिक्षार्थियों के निष्पादन और योग्यताओं को समान करने के लिए, ये बात भी गलत है क्योंकि बच्चों की एबिलिटीज़ को आप सेम नहीं कर सकते। Understand why students are able और अनेबल टू लर्न, ये बात कर सकते हैं कि हम ये समझने की कोशिश करें कि बच्चे सीखने के योग्य हैं या अयोग्य हैं। व्यक्तिगत छात्रों को विशिष्ट होने की अनुभूति कराने के लिए, ये बात बिल्कुल ज़्यादा सही है कि make individual student feel exclusive. ये सेकंड ऑप्शन गलत है कि हम शिक्षार्थी सीखने के योग्य या अयोग्य हैं, ये लेवल हम नहीं लगा सकते क्योंकि हर एक बच्चा अपने आप में स्पेशल होता है। So right answer option number fourth रहेगा इसका, व्यक्तिगत छात्रों को विशिष्ट होने की अनुभूति कराने के लिए। Right answer option number third आ रहा है, तो इसे हम एक बार चेक कर लेंगे, हो सकता है थर्ड इसका राइट आंसर हो, यहाँ पर ट्रांसलेशन में कुछ एरर हो गई हो तो मैं इसे चेक करके इसका जो पीडीएफ होगा उसमें मैं करेक्ट आंसर फिल कर दूंगा। अगर थर्ड होगा तो फिर थर्ड इसका राइट आंसर टिक कर दूंगा मैं वहाँ पर, ठीक है। मैं यहाँ पर जो कमेंट है कमेंट में पिन कर दूंगा कि राइट आंसर इसका क्या होना चाहिए था। अगर हम ट्रांसलेशन की बात करें तो उसमें थोड़ा सा फॉल्ट हो सकता है। क्वेश्चन नंबर सिक्स की तरफ चलेंगे। Mastery orientation can be encouraged by, निपुणता अभिविन्यास को प्रोत्साहित किया जा सकता है। कैसे? Focusing on students individual effort, ये बात बिल्कुल ठीक है। अगर आप व्यक्ति के बच्चों के व्यक्तिगत प्रयास पर ध्यान केंद्रित करोगे तो भाई बच्चे उस फील्ड में मास्टरी हासिल कर लेंगे। कंपेयरिंग तो करना ही नहीं है, अगर कंपेयरिंग वर्ड भी आ जाए तो आपको उस स्टेट उस स्टेटमेंट को या उस ऑप्शन को तुरंत हटाना है। Assign lot of practical material as home assignment, गृह कार्य के रूप में बहुत सारी व्यवहारिक सामग्री सौंपना। गृह कार्य के रूप में आप होम असाइनमेंट दे रहे हो ठीक है, लेकिन बहुत सारे होम असाइनमेंट दे रहे हो तो वो ठीक नहीं है। टेकिंग अनएक्सपेक्टेड टेस्ट, जैसे सरप्राइज टेस्ट होते हैं वो कुछ हद तक ठीक होते हैं, लेकिन यार उससे हम निपुणता विन्यास को प्रोत्साहित करने में कोई इतनी कारगर सिद्ध नहीं होगी। So right answer option number first हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ। What kind of support can a school provide to address the individual difference in students? छात्रों में व्यक्तिगत विभिन्नताओं को दूर करने के लिए एक स्कूल किस प्रकार की सहायता प्रदान कर सकता है? Follow a child centred curriculum, provide multiple learning opportunities to student. बात बिल्कुल सही बात है कि बाल केंद्रित पाठ्यक्रम का हम पालन कर सकते हैं जिसमें बच्चे की सुनी जाए और छात्रों को सीखने के कई अवसर प्रदान करें। Apply every possible measures to remove the individual difference in students. हमें Individual Difference को कभी भी रिमूव नहीं करना है, हमें उस बच्चे के हिसाब से उसे पढ़ाना है। Refer slow learners to special schools, slow learners को स्पेशल स्कूल में भेजना कहीं नहीं लिखा है, ये बोला गया है कि आप उससे पहले उसी स्कूल में पढ़ाओ, अगर ज़्यादा ही कभी दिक्कत होती है तब उसे स्पेशल स्कूल में भेजो। Follow same level of curriculum for all students, सभी के लिए सेम लेवल हमें नहीं रखना है, लेवल हमें बच्चे के हिसाब से रखना है। So right answer option number first हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर एट है, the individual difference of students in a classroom are, कक्षा में छात्रों के व्यक्तिगत अंतर हैं। फर्स्ट, अब ये क्या है? Disadvantage as teacher need to control a diverse classroom. देखो हम इसे कभी भी डिसएडवांटेज नहीं मानते, हम तो इसे एडवांटेज मानते हैं, क्योंकि बच्चों में individual difference है तो एक बच्चा दूसरे बच्चे से अच्छे तरीके से सीख सकता है। Detrimental as they lead to students students conflicts, हानिकारक है क्योंकि छात्र छात्र संघर्षों को जन्म देता है, ऐसा नहीं होता है। ये नेगेटिव पॉइंट की तरफ लेके जा रहा है और नेगेटिव पॉइंट्स को हमेशा हमें आंसर टिक नहीं करना होता, उसे पहले ही हटाना होता है। Inexpedient as they reduce the speed of curriculum transition to the low slowest student, अनुपयोगी क्योंकि वे सबसे धीमे छात्र के लिए पाठ्यचर्या लेन देन की गति को कम कर देता है। ये बात भी ठीक नहीं है, मतलब कुछ सेंस नहीं होता इस, इस टाइप के ऑप्शंस का। Advantageous as they lead teachers to explore a wider pool of cognitive structures, लाभकारी है क्योंकि ये विद्यार्थियों की संज्ञानात्मक संरचना को खोजने में अध्यापकों को प्रवृत्त करता है। बात बिल्कुल सही है। ऑप्शन नंबर फोर्थ ही बात कर रहा है पॉजिटिव पॉइंट की, पॉजिटिव पॉइंट ऑफ व्यू बता रहा है ये individual difference का, सो यही राइट आंसर इसका होगा। क्वेश्चन नंबर नाइन है, fourteen years old Devika is attempting to develop a sense of herself as a separate self governing individual, she is developing. देखो देविका जो है वह इस तरह का खुद को इस तरह से डेवलप कर रही है कि वह एक स्वनियंत्रित व्यक्ति बने या एक अलग और स्वनियंत्रित व्यक्ति के रूप में विकसित करने का प्रयास कर रही है। तो क्या हो रही है, देखो देविका सिर्फ ये चाह रही है कि मैं किसी पर निर्भर ना रहूं, अपना काम खुद कर सकूं। तो जब ये वाली जो चीज़ होती है इसे हम बोलते हैं ऑटोनॉमी। वह ऑटोनॉमी डेवलप कर रही है, वह स्वायत्तता डेवलप कर रही है। इसे किशोर अहंकार नहीं कहेंगे, ठीक है। किशोर अहंकार जो होता है या टीनेज एरोगेंस जो होता है वो अलग चीज़ है। Right answer option number second होगा। क्वेश्चन नंबर टेन है, the knowledge of individual difference helps teacher in, व्यक्तिगत अंतर का ज्ञान शिक्षकों की मदद करता है। किसे मदद करेगा? Understanding the futility of working hard with backward student as they can never be at par with the classes. पिछड़े छात्रों के साथ कड़ी मेहनत करने की व्यर्थता को समझना क्योंकि वे कभी भी कक्षा में अनुरूप नहीं हो सकते। ये बात बिल्कुल गलत है कि जो बच्चे पिछड़े हुए हैं वे कभी भी अच्छा नहीं कर सकते हैं। Accepting and attributing the failure of students to their individual differences, छात्रों की विफलता को स्वीकार करना, उनके व्यक्तिगत मतभेदों को जिम्मेदार ठहराना। ये बात ठीक है, कि आप एक्सेप्ट कर रहे हो उनके फेलियर को। Making the making their presentation style uniform to benefit all student equally. देखो यूनिफॉर्म तो हम नहीं कर सकते ना, समान रूप से लाभान्वित करने के लिए प्रस्तुति शैली को एक समान नहीं बना सकते। सभी छात्रों को व्यक्तिगत जरूरतों का आकलन करना, उसी के अनुसार उसे पढ़ाना, तो ये सबसे बेस्ट है कि हम assessing the individual needs of all students and teaching them accordingly, यानी कि बच्चे की जरूरत के हिसाब से आप उसे पढ़ा रहे हो। So right answer option number fourth हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर इलेवन है, we all differ in terms of our knowledge, sorry our intelligence, motivation, interest etc. This principle refers to. हम सभी अपनी बुद्धि, प्रेरणा, रुचि आदि के संदर्भ में भिन्न हैं। ये सिद्धांत संदर्भित करता है, ये सिद्धांत बताता है individual difference को, व्यक्तिगत विभिन्नता या फिर व्यक्तिगत अंतर को, कि दो व्यक्ति सेम नहीं होते, सभी का intelligence level, motivation level and चीज़ों को लेकर इंटरेस्ट अलग अलग होता है। आगे बात करेंगे क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की। Regarding learners individual differences the teacher should, शिक्षार्थी के व्यक्तिगत मतभेदों के संबंध में एक शिक्षक को चाहिए, क्या चाहिए? Provide a variety of learning situations. ये बात बिल्कुल ठीक है यार, individual differences हैं बच्चों के अंदर, तो विविध प्रकार की सीखने की परिस्थितियाँ प्रदान करें। फिर भी और ऑप्शंस पढ़ लेते हैं। Solve the problems on deductive method, हमेशा इंडक्टिव मेथड को फोकस करते हैं और हम छोटे क्लासेस की बात करें। Most of the time use algorithm, ये भी कोई ठीक नहीं है। Provide facts to student to memorize them, memorize की जगह हम फोकस करते अंडरस्टैंडिंग पर कि बच्चे चीज़ों को मेमोराइज ना करें, उनको अंडरस्टैंड करें। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, presenting disconnected chunks of knowledge would, ज्ञान के कटे हुए अंशों को प्रस्तुत करना होगा। देखिए डिसकनेक्टेड चंक्स जिसमें नॉलेज कहीं से भी कहीं तक जुड़ा हुआ नहीं है। आप एंशिएंट हिस्ट्री पढ़ा रहे हो, वहाँ से फिर आप मॉडर्न पर आ जाते हो, फिर आप मिडिवल आ जाते हो, तो ये सब कुछ चीज़ें गलत है। मान लो आप बाबर को पढ़ा रहे हो, बाबर को पढ़ाते पढ़ाते आप स्वतंत्रता संग्राम पर आ गए, तो दोनों में किसी तरह का रिलेशन नहीं है, ठीक है। ये जो चीज़ है ये डिफिकल्टी होती है बच्चे के लिए। तो make it difficult for learners to gain conceptual understanding, make recall easier, easier तो होगा नहीं, हेल्प लर्नर्स को हेल्प करेगा नहीं, make the task of the teacher difficult and that of the learners easy, नहीं लर्नर्स के लिए बिल्कुल ईजी नहीं रहेगा। Make it difficult for learners to gain conceptual understanding, शिक्षार्थियों के लिए अवधारणात्मक समझ हासिल करना ये कठिन बना देगा अगर आप डिसकनेक्ट डिसकनेक्टेड चंक्स बच्चों को देते हो तो। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, why do individual differ from one another, व्यक्ति एक दूसरे से भिन्न क्यों होते हैं? दो लोग हैं तो वो अलग अलग क्यों हैं? रीजन क्या है? Because the impact of the environment, environment का इंपैक्ट इस पर बिल्कुल पड़ता है।
ड्यू टू इनबॉर्न कैरेक्टरिस्टिक्स, ये बात भी सही है, जन्मजात विशेषताओं के कारण भी होते हैं। Due to interplay between heredity and environment, ये बात थोड़ी और ज़्यादा सही है क्योंकि इसमें हेरिडिटी का रोल भी होता है और एनवायरनमेंट का भी रोल होता है, दोनों के इंटरेक्शन की वजह से दो लोग अलग अलग होते हैं। Because each individual has receive a differ different gene from set from his her parents, ये बात भी सही है कि व्यक्ति अपने माता पिता से अलग अलग जीन प्राप्त करता है, लेकिन ये जो जीन प्राप्त करने वाली बात है वो अनुवांशिकता में पहले ही आ चुकी है हेरिडिटी में। So right answer option number third होगा। Individual difference की बात करें, बुद्धि किस पर, बच्चा कितना इंटेलिजेंस होगा ये किस पर डिपेंड करेगा, ये भी हेरिडिटी एंड एनवायरनमेंट के इंटरप्ले पर डिपेंड करेगा। बच्चे का विकास भी इन दोनों के इंटरेक्शन पर डिपेंड करेगा, बच्चे का अधिगम भी इन दोनों के इंटरेक्शन पर डिपेंड करेगा। ठीक है, तो right answer option number third रहेगा। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, to cater to individual differences in his classroom a teacher should, अपनी कक्षा में व्यक्तिगत विभिन्नताओं को पूरा करने के लिए एक शिक्षक को चाहिए। व्यक्तिगत विभिन्नताओं को पूरा करने के लिए एक शिक्षक अपनी क्लास में क्या कर सकता है? Engage in dialogue with students and values their perspectives, छात्रों के साथ संवाद में शामिल हो, उनके दृष्टिकोण को महत्व दे। ये बात ठीक है, अगर आप बच्चों के दृष्टिकोण को महत्व दोगे तो जो individual difference है इसको फ़ायदा मिलेगा या ये आ, सही तरीके से हो पाएगा। अपने छात्रों पर सख्त नियम लागू करने से काम नहीं चलेगा। Have uniform and standard ways, देखो यूनिफॉर्म वेज आप नहीं दे सकते क्योंकि बच्चे अलग अलग है, तो एक समान तरीका आप बिल्कुल नहीं दे सकते। Segregate and label the children, बच्चों को कभी भी लेवल नहीं करना है कि तुम्हारे अंदर ये कमी है इस तरह से, तो ये ऑप्शन भी नहीं होगा। So right answer option number first होगा, engage in a dialogue with students and value their perspectives. आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन की तरफ। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, two students read the same passage at construct entirely different interpretation of its meaning. दो बच्चे हैं, एक सेम पैसेज को पढ़ते हैं लेकिन दोनों मीनिंग अलग अलग निकालते हैं। अब ये किस वजह से होता है या फिर इसके बारे में कौन सी चीज़ सही है? It is not possible and the students need to reread the passages. ये बिल्कुल संभव नहीं है, छात्रों को पैसेज फिर से पढ़ना चाहिए। It is possible because the teacher has not explain the passage. ये संभव है क्योंकि शिक्षक ने गद्यांश की व्याख्या नहीं की है। थर्ड ऑप्शन है, it is possible because different factors affects learnings of individuals in various ways. ये संभव है क्योंकि अलग अलग कारक तरीकों अलग अलग तरीकों से व्यक्तियों के सीखने को प्रभावित करते हैं। It is not possible because learning is not meaning making. ये संभव नहीं है क्योंकि सीखने का अर्थ बनाना नहीं है, मतलब कि आ, सीखना जो है वह अर्थपूर्ण नहीं है। इसकी जगह आएगा सीखना जो है वह अर्थपूर्ण नहीं है। तो ये सारे ऑप्शन गलत है। Right answer option number third ही है। ये इसलिए अलग है क्योंकि अलग अलग फैक्टर्स हैं जो individual difference को अलग अलग तरीके से प्रभावित करते हैं, इसलिए दो लोग सेम पैसेज को पढ़कर अलग अलग मीनिंग उसका निकाल सकते हैं। So right answer option number third हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर 17 है, what is the meaning of individual difference? व्यक्तिगत विभिन्नताओं का क्या अर्थ है? Difference in the physics, uh, physique of two individuals, दो व्यक्तियों में शारीरिक अंतर है इसलिए व्यक्तिगत विभिन्नता है, तो कुछ हद तक कह सकते हैं शारीरिक रूप से दो लोग अलग होते ही हैं। Any two individuals are not equal and similar in respects of physique, mental abilities, emotional status. Uh, कोई भी दो व्यक्ति व्यक्ति काया, मानसिक क्षमता, भावनात्मक स्थिति के बारे में समान नहीं है, ये बात भी बिल्कुल सही है। Any two individuals are equal and similar in respect of physique and mental ability. देखिए शारीरिक और मानसिक क्षमता में दो लोग समान नहीं हो सकते हैं। नन ऑफ द एबव तो इसका आंसर होगा नहीं। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सेकंड, क्योंकि दो लोग शारीरिक, मानसिक और भावात्मक रूप से सेम नहीं होते हैं, इसे ही हम individual difference बोलते हैं। क्वेश्चन नंबर 18 है, child's specific ability and specific potentiality in particular field is known as. किसी विशेष क्षेत्र में बच्चे की विशिष्ट क्षमता को हम क्या बोलेंगे? तो इसे हम बोलते हैं बच्चे का एप्टीट्यूड, कि भाई किसी विशेष क्षेत्र में है ना वो अच्छा कर रहा है, यानी कि उसका उस क्षेत्र में उसका एप्टीट्यूड अच्छा है। कोई का मैथ्स अच्छा होता है, किसी का रीजनिंग अच्छा होता है, कोई गेम्स में अच्छा होता है, तो अलग अलग जगह पे व्यक्ति अलग अलग तरीके से अच्छा होता है, जिसे हम एप्टीट्यूड बोलते हैं। क्वेश्चन नंबर 19 है, which of the following statements about individual difference is true? व्यक्तिगत अंतर के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? फर्स्ट है, if the intelligence level of student is same still the level of achievement will be different. यदि छात्रों की बुद्धि का स्तर समान है तब भी उपलब्धि का स्तर भिन्न होगा। All the children do not have some similarities, बच्चों में कुछ समानता नहीं होती है। The curve showing the individual difference is tilt to one direction और पोल। व्यक्तिगत अंतर दिखाने वाला वक्र एक दिशा या ध्रुव की ओर झुक जाता है। Individual difference are due to heredity, heredity व्यक्तिगत अंतर अनुवांशिकता के कारण होता है। यहाँ मतभेद लिखा हुआ है या ट्रांसलेशन एरर है, यहाँ पर व्यक्तिगत अंतर या व्यक्तिगत विभिन्नता आएगा। देखिए ये दोनों ऑप्शन तो बिल्कुल भी गलत, बिल्कुल ही गलत है। अब हमें चूज करना है कि फर्स्ट या सेकंड में से कौन सा ठीक हुआ। देखिए छात्रों का बुद्धि का स्तर समान है, अचीवमेंट लेवल डिफरेंट हो सकता है, ये बात ठीक है। और all students do not have same similarities, ये बात ही बिल्कुल सही है, दोनों ही ठीक है। इसका राइट आंसर क्या होगा? फर्स्ट ही इसका सही राइट आंसर होगा कि दो बच्चों का बुद्धि का स्तर समान है लेकिन उनका अचीवमेंट लेवल अलग अलग हो सकता है। डाउट था इसलिए पहले मैंने इसको सीन कराया। और सही बच्चों में कुछ समानता नहीं होती है, तो ये ऑप्शन थोड़ा सा ठीक लग रहा है, लेकिन आ, Do not have similarities, ये ठीक रहता है, ये सम वर्ड जो है, सम वर्ड ने इसको थोड़ा सा गड़बड़ कर रखा है, ठीक है। तो हो सकता है दो लोगों का आईक्यू सेम हो लेकिन अचीवमेंट लेवल अलग अलग हो, क्योंकि बच्चों में individual difference है। ऐसे क्वेश्चन आ जाते हैं घुमा फिरा कर। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, the determinants of individual difference in human is related to. मानव में व्यक्तिगत विभिन्नताओं के निर्धारक किससे संबंधित हैं? Interaction with their environment, difference in their heredity, difference in both heredity and environment, interaction between heredity and environment. तो ये ऑप्शन पहले भी आ चुका है, मीन्स इस तरह का क्वेश्चन पहले आ चुका है कि अनुवांशिकता और पर्यावरण के बीच अंतःक्रिया है जिसकी वजह से individual difference देखने के लिए हमें मिलते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है, every learners is unique means that. प्रत्येक शिक्षार्थी अद्वितीय है, इसका अर्थ क्या होगा, इसका मतलब क्या होगा? No two learners are alike in their abilities, interest and talent. ये बात बिल्कुल सही है, right answer option number first ही होगा क्योंकि इस तरह का क्वेश्चन पहले भी आ चुका है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू है, all those activities undertaken by teachers and by their students in assessing themselves which provide information to be used as a feedback to modify the teachings and learning activities in which they are engaged refers to. ऐसी सारी एक्टिविटीज़ जो छात्रों द्वारा स्वयं का आकलन करने के लिए की जाती हैं या फिर जिससे ये पता चलता है कि हमें जो शिक्षण गतिविधियां हैं उसमें किस तरह के संशोधन करना है, तो इन्हें हम क्या बोलते हैं? इसे हम बोलते हैं असेसमेंट। जो असेसमेंट मतलब होता है आकलन, इसमें आप चीज़ों को आंकते हो कि भाई बच्चे की लर्निंग लेवल बच्चे का कहाँ तक पहुँचा, बच्चा कितना सीख पा रहा है, अगर वह नहीं सीख पा रहा है तो हमारी तरफ से क्या इसमें कमी रह रही है। So right answer option number second होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number twenty three, the statements we have people amongst us, some who are tall and some who are short, some are fair and some others are dark, some peoples are strong and some others are weak, is based on the established principle of. देखो कुछ लोग कैसे सब अलग अलग होते हैं, कुछ छोटे होते हैं, कुछ लंबे होते हैं, कुछ थोड़े गोरे होते हैं, कुछ थोड़े सा जिनका कलर थोड़ा डार्क होता है, कुछ स्ट्रॉन्ग होते हैं, कुछ वीक होते हैं। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है individual difference. Individual difference की जगह इस क्वेश्चन में वर्ड यूज करा है इंडिविजुअल डिसिमिलैरिटी। तो ये बात बिल्कुल सही है, right answer option number third हो जाएगा, व्यक्तिगत असमानता। ठीक है, ऑप्शन नंबर थर्ड इसका राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number twenty four, learners show individual differences so a teacher should. शिक्षार्थी व्यक्तिगत अंतर दिखाते हैं इसलिए एक शिक्षक को चाहिए क्या? इन्फोर्स स्ट्रिक्ट डिसिप्लिन, सख्त अनुशासन लागू करें। देखो सख्त अनुशासन तो लागू करना ही नहीं है। Provide a variety of learning experiences, विभिन्न प्रकार के सीखने का अनुभव प्रदान करें।
इंक्रीज नंबर ऑफ टेस्टेस, परीक्षणों की संख्या बढ़ाए। Insist uniform pace of learning, सीखने की एक समान गति पर जोर दें। तो ये ऑप्शन भी पहले रिपीट हो चुका है, मतलब इस तरह का क्वेश्चन आ चुका है। तो right answer option number second ही रहेगा कि provide a variety of learning experiences. 25 है, which of the following provision is not suitable to meet individual difference among learners. निम्नलिखित में से कौन सा प्रावधान शिक्षार्थियों के बीच व्यक्तिगत अंतर को पूरा करने के लिए उपयुक्त नहीं है? Their ability should be assessed, उनकी क्षमता का आकलन किया जाना चाहिए। नॉट पूछा गया, not suitable. Adequate facilities and material should be provided, पर्याप्त सुविधा दें। लेवलिंग तो करना ही नहीं है, तो यही इसका राइट आंसर हो जाएगा। व्यक्तिकरण को आवश्यक बढ़ाना है, इंडिविजुअलाइजेशन को नेसेसरी करना है, ये भी ठीक है। Right answer option number third हो जाएगा। बाकी तो सारे अच्छे नहीं थे, हम इसी को नहीं करना, बाकी सब काम तो करना ही है। 26 है, a child is average on creativity, high in achieve academic achievement, poor in social development, this is an example of. बहुत बढ़िया क्वेश्चन है ये। एक बच्चा रचनात्मकता पर औसत, शैक्षणिक उपलब्धि में उच्च, सामाजिक विकास में खराब होता है, इसका एक उदाहरण क्या है? देखिए दो तरह का Individual Difference होता है, एक तो इंटर होता है और एक इंट्रा होता है, अंतर व्यक्तिगत अंतर और एक होता है अंतरा। इसे हम अंतः भी बोल देते हैं, अंतर की जगह इस तरह से अंतः व्यक्तिगत अंतर भी बोल देते हैं। अगर इंटर Individual Difference है, इसका मतलब है कि दो लोगों में या दो से ज़्यादा लोगों में है, और अगर इंट्रा है तो वह होता है स्वयं में। जैसे कि हम गार्डनर की बुद्धि में जब हम, अ, इंटरपर्सनल एंड इंट्रापर्सनल पढ़ते हैं, तो जो इंटरपर्सनल वाली है वह है अंतरा, जिसमें व्यक्ति खुद से ही अलग होता है। तो right answer option number second होगा, क्योंकि वह बच्चा खुद से ही अलग है, वह क्रिएटिविटी में एवरेज है, अकेडमिक अचीवमेंट में ठीक है, सोशल डेवलपमेंट में थोड़ा सा लो है। आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर 27 की तरफ। Which of the following factor is responsible for individual difference among children? निम्नलिखित में से कौन सा कारक बच्चों में व्यक्तिगत अंतर के लिए जिम्मेदार है? फर्स्ट है attitude of parents, intelligence, race, place, माता पिता का रवैया, बुद्धि, जाति, स्थान। देखो पेरेंट्स के एटीट्यूड की वजह से बच्चे में डिफरेंस हो सकता है, बुद्धि के हिसाब से भी बच्चे में डिफरेंस हो सकता है, रेस यानी कि जो अलग अलग प्रकार की जाति होती है इससे भी बच्चों में व्यक्तिगत अंतर आ जाता है, और स्थान के हिसाब से भी अंतर आता है कि आप किस स्थान पर रह रहे हो, जो कि आपके एनवायरनमेंट के अंदर आ जाएगा। तो चारों ही ऐसे कारक हैं जिसकी वजह से Individual Difference आता है। तो इसका राइट आंसर होना चाहिए ऑल ऑफ these. आप किसी भी एक ऑप्शन को इसमें से नहीं हटा सकते। So right answer all of these होगा, जो कि इसमें नहीं दिया। तो ये क्वेश्चन ऐसा था जिसका बोनस अंक बच्चों को मिलना चाहिए था, मतलब गलत क्वेश्चन जो हो जाते हैं उस तरह का क्वेश्चन ये एग्जाम में आया हुआ था। एच टेट का क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 28 है, to meet the individual differences of learners which of the following step is not required. शिक्षार्थियों के व्यक्तिगत मतभेदों को पूरा करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा कदम आवश्यक नहीं है? Individual एबिलिटीज असेस्ड एक्यूरेटली, व्यक्ति की क्षमता को सही आकलन किया गया या किया जाए।
इंडिविजुअलाइजेशन ऑफ इंस्ट्रक्शन, निर्देश का व्यक्तिकरण, ये बात भी ठीक है। In identification of social economic status, बच्चे के इकोनॉमिक स्टेटस को पता करना तो मुझे नहीं लगता कोई ठीक रहेगा। विशिष्ट प्रतिभाओं की पहचान करना ठीक रहेगा कि बच्चे के अंदर क्या प्रतिभा है इसकी पहचान करोगे, लेकिन सामाजिक आर्थिक स्थिति की पहचान मुझे नहीं लगता ठीक है। तो राइट आंसर ऑप्शन नंबर थर्ड ही रहेगा। क्वेश्चन नंबर 29 है, assigning different task to different students can be justified on the basis of, विभिन्न छात्रों के अंतर कार्य सौंपने के आधार पर न्यायोचित ठहराया जा सकता है। मतलब विभिन्न छात्रों को आप अलग अलग काम देते हो तो इसे हम सही मान सकते हैं। क्यों? स्टूडेंट्स लाइक वैरायटी, बच्चों को वैरायटी पसंद है। It prevents copying of assignment, एक दूसरे की कॉपी नहीं कर सके इसलिए ये ठीक है। There are individual difference among student, बात बिल्कुल सही है, बच्चों में व्यक्तिगत अंतर है इसलिए बच्चों को अलग अलग कार्य आप दोगे। It can not be justified at all, इसे किसी भी प्रकार न्यायोचित नहीं ठहराया जा सकता, ये ऑप्शन गलत है। So right answer option number third होगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी है, students carried out on twins on twins concluded that heredity is an important factor in causing individual differences. The psychologist involved in this was. जुड़वा बच्चों पर किए गए अध्ययनों से निष्कर्ष निकलता है कि व्यक्तिगत अंतर पैदा करने में अनुवांशिकता एक महत्वपूर्ण कारक है, इसमें शामिल वैज्ञानिक थे। देखिए ctet का जो पैटर्न चेंज हुआ है उस पैटर्न के हिसाब से कुछ क्वेश्चन कहीं से ही पूछे जा रहे हैं, इसलिए मैंने इस क्वेश्चन को रखा था। इसका राइट आंसर है आपका जेम्स रीस, जेम्स रीस या जेम्स विनफील्ड है शायद, एक मिनट मैं इन दोनों में कंफ्यूज हो गया हूँ। राइट आंसर जेम्स विनफील्ड है, बिल्कुल जेम्स विन, डेविड विनफील्ड जो हैं उन्होंने ये रिसर्च की थी। So right answer option number second हो जाएगा। इस तरह के क्वेश्चन अब ctet में आने लगे हैं, इसलिए इस तरह के क्वेश्चंस को रखा गया है। हालांकि ये क्वेश्चंस कई बार हमारे दिमाग में नहीं अटक पाते, लेकिन हो सकता है एक दो बार किसी भी चीज़ से आपको ये याद रह जाए। तो डेविड विनफील्ड इसका राइट आंसर रहेगा। तो ये थे हमारे थर्टी क्वेश्चन individual difference है। थर्टी आउट ऑफ आपके कितने सही हुए ये आप बता सकते हैं कमेंट में। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक शेयर, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Keep learning keep growing, Telegram channel join कर लीजिएगा जहां पर आपको सारे पीडीएफ और न्यू एग्जाम्स के बारे में अपडेट्स वगैरह मिलती रहेंगी। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।